गाइज अगर आपके भी फ़ोन में इंटरनेट यूज़ नहीं हो रहा है एंड कोई भी call nahi lag raha hai, क्या होता है दोस्तों आपके फ़ोन में आपने रिचार्ज किया है लेकिन दोस्तों वहाँ पर रिचार्ज करने के बाद आपके फ़ोन में कोई भी call nahi lag raha hai. आप जैसे ही किसी को कॉल करते हैं तो वहाँ पर कट हो जा रहा है एंड वहाँ पर आपका कोई भी इंटरनेट चल नहीं रहा है। तो कैसे दोस्तों इस प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हैं, तो आज के इस वीडियो में बने रहना। दोस्तों ये प्रॉब्लम बहुत ही लोगों को आ रहा था एंड मेरे कमेंट भी बहुत ज़्यादा यहाँ कर रहे थे, तो कैसे ठीक करना है तो आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में आपको दो से तीन तरीका बताने वाला हूँ, इनसे आप अपने फ़ोन में यहाँ पर जो भी प्रॉब्लम है वो ठीक कर सकते हैं। तो गाइस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो सिंपली क्या करना है दोस्तों, आपको अपने फ़ोन के सेटिंग ऐप को यहाँ पर ओपन कर लेना है। जैसे दोस्तों यहाँ पर सेटिंग ऐप को ओपन कर लेंगे तो गाइस क्या करना है, यहाँ पर आपको मोबाइल नेटवर्क का ऑप्शन मिल जाता है, मोबाइल नेटवर्क पर क्लिक कर लेना है। जैसे यहाँ पर क्लिक करते हैं तो दोस्तों यहाँ पर आपका सिम ऊपर शो हो जाता है। तो दोस्तों आपने जिस भी सिम पर आपने रिचार्ज किया हुआ था, जैसे कि देख सकते हैं आपको जो भी सिम पर रिचार्ज किए होंगे यहाँ पर मिल जाएगा, उस सिम पर आपको क्लिक कर लेना है। जैसे यहाँ पर क्लिक कर देते हैं तो यहाँ पर उसका सारा सेटिंग मिल जाता है। एंड यहाँ पर आपको क्या करना है दोस्तों, सबसे पहले यहाँ पर आपको यहाँ पर ये चीज़ अनेबल देखने को मिल रहा होगा, तो इसको दोस्तों आपको ऑफ कर लेना है। जैसे यहाँ पर ऑफ करेंगे, डिसेबल करेंगे तो यहाँ पर कुछ देर यहाँ पर लोडिंग लेगा एंड यहाँ पर ऑफ हो जाएगा। ऑफ करने के बाद दोस्तों फिर से इसको अनेबल कर लेना है, जिससे दोस्तों यहाँ पर आपका जो भी प्रॉब्लम होगा, आपके call nahi lag raha, आपका नेट नहीं चल रहा है, तो यहाँ पर बिल्कुल शुरू से ओपन हो जाएगा। देख पाएंगे यहाँ पर लोडिंग ले रहा है एंड यहाँ पर हमारा नेटवर्क भी चालू हो जाता है। तो इस तरीके से दोस्तों आपको एक बार ऑफ करके ऑन कर लेना है। जैसे दोस्तों यहाँ पर ऑफ ऑन कर लेते हैं, अब दूसरा चीज़ यहाँ पर बता देता हूँ क्या करना है। तो दोस्तों यहाँ पर आपको नीचे एक ऑप्शन मिल जाएगा एक्सेस पॉइंट नेम्स, इस पर क्लिक कर लेना है गाइस। यहाँ पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपका जो भी सिम होगा जियो का या एयरटेल का यहाँ पर दिख जाता है। तो क्या करना है दोस्तों, ऊपर यहाँ पर आपको थ्री डॉट का ऑप्शन मिल जाएगा, थ्री डॉट पर क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाएगा रीसेट एक्सेस पॉइंट, आपको इस पर क्लिक कर लेना है। गाइस यहाँ पर कुछ भी नहीं होगा, यहाँ पर बस यहाँ पर आपका ये जो जियो का ये चीज़ है ये रीसेट होकर फिर से वहाँ पर दूसरा न्यू हो जाता है, अपडेट हो जाता है। तो यहाँ पर आपका जो प्रॉब्लम था वो ठीक हो जाएगा। तो इस तरीके से दोस्तों यहाँ पर कर लेना है। करने के बाद दोस्तों यहाँ से आपको बैक हो जाना है। इस तरीके से दोस्तों आपके फ़ोन में कोई भी नेट नहीं चल रहा था एंड वहाँ पर किसी से भी call nahi lag raha था, तो दोस्तों अब वो चीज़ अब ठीक हो जाएगा। अब आपके फ़ोन में कॉल लगने लग जाएगा एंड आपका नेट भी चलने लग जाएगा। तो दोस्तों अगर आपके फ़ोन में फिर भी नेट नहीं चल रहा है, call nahi lag raha hai, ऑटोमेटिक कट हो जा रहा है, तो दोस्तों आपने जो भी सिम में रिचार्ज किया होगा उसमें आपका दोस्तों वो रिचार्ज जो प्लान है वो एक्टिवेट नहीं हुआ होगा, जिससे आपका call nahi lag raha hai और नेट नहीं चल रहा है। तो इसके लिए दोस्तों आपको क्या करना होगा, अगर आपने जियो सिम पर रिचार्ज किया हुआ है तो यहाँ पर प्ले स्टोर ऐप को ओपन कर लेना है। दोस्तों यहाँ पर ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको माई जियो ऐप मिल जाता है, उसको यहाँ पर सर्च कर लेना है दोस्तों। इसे इंस्टॉल करके आपका जो जियो का जो भी आपने प्लान लिया हुआ था रिचार्ज का, उसको आपको एक्टिवेट कर लेना है। एक्टिवेट दोस्तों कैसे करना है, यहाँ से ऐप से भी आप खुद से भी कर सकते हैं या कस्टमर केयर से दोस्तों आप बात करके वहाँ पर एक्टिवेट करवा सकते हैं। इस तरीके से दोस्तों अगर आपका एयरटेल का सिम है तो यहाँ पर आपको एयरटेल पर यहाँ पर डाउनलोड कर लेना है एयरटेल ऐप को, और यहाँ से दोस्तों कस्टमर ऐप से कस्टमर से बात कर सकते हैं, कस्टमर केयर से, एंड या आप इस ऐप से भी एक्टिवेट कर सकते हैं। तो इस तरीके से दोस्तों इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करना, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।